हे गाइस, देखिए आज के डेट में हो सकता है थोड़ा बहुत आपको आ, मतलब नॉइज़ थोड़ा बहुत आ रहा होगा आजू बाजू से, माफ़ कीजिएगा, थोड़ा बहुत प्रोग्राम है। आ, तो आज मैं आपको बताऊंगा Suzlon के बारे में। तो Suzlon एनर्जी में आज के डेट में 20% का तेज़ी देखने को मिला। देखो ये एक अच्छी खबर भी है और ये एक बुरी खबर भी है, दोनों तरफ से समझने की कोशिश कीजिएगा। बेनिफिट मैं आपको बता दूंगा, रिटेल निवेशक को भी देखने को मिल जाएगा। आज 20% की तेज़ी देखने को मिली और लास्ट में फाइनली जो है स्टॉक दो बार सर्किट लगने का कोशिश किया। देख सकते हैं फर्स्ट टाइम यहाँ पर सर्किट और दूसरा बार यहाँ पर देख सकते हो, मतलब सर्किट में ही है स्टॉक यहाँ पर। इससे पहले देखते हैं पिछले पाँच दिनों में सब नॉर्मल था, धीरे धीरे ऊपर ही जा रहा था पिछले एक महीने में भी। तो टोटल एक महीने के अंदर इसने 37% का रिटर्न निकाल के दिया, जो कि मतलब बहुत ही अच्छा है। लेकिन पिछले एक साल से देखते हैं तो ये स्टॉक अभी भी रिकवरी में है यहाँ पर। तो पहले मैं आपको एग्जांपल देके समझा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता जाऊँगा, आप एकदम बहुत आसानी से समझ जाओगे। देखिए हो आज मतलब हुआ क्या, Suzlon में मतलब SBI की तरफ से कोई खबर आ गई कि भाई देखो Suzlon जो है वो अडानी के पास अपना जो है शेयर गिरवी रख रहा है, मतलब जो है वो ठीक है, लेकिन एक्स्ट्रा शेयर गिरवी रख रहा है, मतलब और भी मतलब 4-5 करोड़ मतलब चाहे जो भी है ये लाख में एक्स्ट्रा शेयर गिरवी रख रहा है। गिरवी रखने का मतलब Suzlon को पक्का कोई तकलीफ है और इसके पास कैश फ्लो नाम की कोई चीज़ नहीं है, इस वजह से एडिशनल शेयर गिरवी रख रहा है। गिरवी रखने का मतलब ये भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में कंपनी जो है गिरवी शेयर ना छुड़ा पाए तो कंपनी को भारी नुकसान हो जाता। तो ये खबर आई थी, लेकिन SBI ने ये क्लियर कर दिया कि भाई Suzlon जो है, इसने जो Suzlon है ना वो Tata sorry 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 Adani के पास इसने अपना शेयर गिरवी नहीं रखा है। ये एक एरर देखने को मिला। एरर, एरर का मतलब आ, कोई मिस्टेक हो गया, टेक्नोलॉजी में कोई मिस्टेक हो गया है या किसी भी तरीके से सिस्टम में कोई मिस्टेक हो गया है, इसकी वजह से ये गलत न्यूज़ फैल गई थी। अब जब ये अच्छी खबर सामने आई तो इसके दम पे जो है जब सबको पता चला कि भाई ये एक मिस्टेक था, मतलब जो एक तरीके से गलती था, आ, उसको सुधार दिया गया। बस इसकी इसी खबर की वजह से सर्किट में चला गया स्टॉक, सर्किट में चला गया स्टॉक। यहाँ पर ही आपको बताया जाएगा, यहाँ पर ये आपको बताया जा रहा है कि Suzlon energy rallies after clarification on additional pledge equity जो बताया जा रहा था, ठीक है, स्टेट बैंक के तरफ से। अब नीचे में भी वही चीज़ आपको बताया जा रहा है, हाँ, लेकिन वो क्लियर करके बताया जा रहा है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि Suzlon एनर्जी जो है ये विंड टर्बाइन के लिए काम करती है, वो आपको बताया जा रहा है, विंड टर्बाइन मैन्युफैक्चर करती है। अब नीचे देखिएगा, नीचे हमें आपको बताया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं टाइपोग्राफिकल एरर इन, यहाँ पर आपको बताया जा रहा। तो ये एक मिस्टेक था जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से यहाँ पर बता दिया गया सितंबर थ्री को। बाज़ार खुला है आज, तो आज के डेट में ही जो मूवमेंट देखने को मिलेगा आज ही देखने को मिलता, और इसी की वजह से Suzlon में एक काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिली है, जो कि यहाँ पर अदानी का भी नाम लिया जा रहा था, अदानी, अदानी ग्रीन शायद नाम लिया जा रहा था। यहाँ पर किसका नाम बताया जा रहा था, ग्रीन, Adani ग्रीन एनर्जी को लेकर। तो ये एक क्लैरिफिकेशन आया है, मतलब पहले एक तरीके से मिस्टेक हो गया, मिस्टेक करने के बाद इसको क्लियर कर दिया गया, क्योंकि ये Suzlon के लिए बहुत मतलब नेगेटिव खबर थी। जब अच्छा इनको पता चला तो इसकी वजह से इसी के दम पे जो स्टॉक भागता हुआ नजर आ गया और लोगों ने यहाँ पर उठा लिया काफ़ी अच्छी डिलीवरी। यहाँ पर देख सकते हो 41% तो अभी आपको दिख रहा है, लेकिन जब बाजार खुला था तो लगभग 70, 75, 80% तक जो है पार कर दे रहा था।
अब देखो जो रिटेल निवेशक है उनके लिए अच्छी खबर क्या है। देखो अच्छी खबर क्या है, अच्छी खबर ये है कि स्टॉक 20% दौड़ा और आज की डेट में ये स्टॉक दस रुपए के बाजू में आ चुका है। बहुत सारे ऐसे रिटेल निवेशक हैं जिनसे लगभग मैंने पर्सनली भी बात की है, जानकारी ली है, उन्होंने खुद मतलब कमेंट भी किया, बताया कि सर Suzlon को मैंने दस रुपये में खरीद रखा है, ग्यारह रुपये में खरीद रखा है, क्या करूं, हेवी नुकसान है। मैं आपको बोलूँगा आप अपना पैसा लेकर निकल जाओ। अगर आपका पैसा रेट टू रेट भी निकल रहा है, rate to rate, rate to rate का मतलब आपने दस रुपये में खरीदा था और स्टॉक नीचे आज आ चुका था सेवन रुपीज़ पे और आज के डेट में वापस ये दस रुपये पे वो स्टॉक आ चुका है। मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ऐसे स्टॉक से दूर रहें, ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। नहीं तो मैं आपको आज के रेट में मुझे लगता है कि आपको ख़राब लगेगा, क्योंकि आज के डेट में स्टॉक बीस परसेंट भागा है, एक महीने में स्टॉक चालीस परसेंट भागा है, तो लोगों को लगेगा नहीं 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 ये तो प्रॉफिट दे रहा है भाई, कैसे निकल जाए, कैसे निकल जाए। तो मैं आपको बता दूं ये एक टाइम पास स्टॉक है, इसमें फंस के रह जाओगे, चक्रव्यूह की तरह मतलब गोल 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 घूमते रहोगे। आपको लगेगा कि च-, शेयर तो दौड़ रहा है लेकिन एक्चुअल में ये गोल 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 चल रहा है। जैसे State Bank of India bank देख लो, वो शेयर का प्राइस चलता नहीं है, उस तरीके से यहाँ पर टेन थाउजेंड करोड़ का Market कैप वाली कंपनी मुझे लगता है कि यहाँ से एग्जिट हो जाना चाहिए, बाकी मर्जी आपकी रहेगी। तो ये एक अच्छी खबर थी। बुरी खबर ये है कि आने वाले दिनों में फिर आपको फंसा देगा, तो जो गलती हो चुकी है उसको सुधार लीजिए। यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। कंपनी का बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में कंपनी बता रही है कि भाई हमारे पास टोटल असेट और टोटल लाइबिलिटी दोनों आप देख लीजिए यहाँ पर। अब यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो कंपनी के पास लाइबिलिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब कंपनी का जितना असेट है उससे भी ज़्यादा लाइबिलिटी है कंपनी के पास, आप खुद ही देख लीजिए। और उसके साथ साथ देख लीजिए कि लाइबिलिटी घट रहा है तो भाई असेट भी तो डिक्रीज हो रहा है ना यहाँ पर। तो सोच लीजिए जिस कंपनी के पास असेट से ज़्यादा मतलब लाइबिलिटी हो, ऐसे कंपनी में कभी पैसा बन सकता है? आप खुद ही देख लो। मतलब अगर थर्टी परसेंट भी किसी कंपनी के पास लाइबिलिटी होता है तो लोग बोलते हैं नहीं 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 ये ठीक नहीं है, तो भाई यहाँ पर तो more than hundred percent liability है यहाँ पर। तो सबसे पहले ये कंपनी अपना लाइबिलिटी डिक्रीज़ करते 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 कम से कम मुझे लगता है चार पाँच साल तो ले लेगी, उसके बाद भी आपको कुछ खास रिटर्न देखने को नहीं मिलेगा। तो देखो ये क्या है ना कि मैं आपको एक सही रास्ता बता सकता हूँ, हालांकि जो मैं आपको बता रहा हूँ रास्ता वो आपको मतलब छः महीने साल भर या दो साल बाद जाके आपको पता चलेगा। हालांकि अभी तो आपको अच्छा लगेगा क्योंकि स्टॉक दौड़ रहा है, बाकी आपकी मर्जी रहेगी। अगर यहाँ से ये स्टॉक चला भी तो मैं आपको बता देता हूँ हंड्रेड परसेंट से या फिर हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा ज़्यादा ये आपको वन फिफ्टी परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे सकती है, और फिर ये कंपनी वहाँ पर ही वापस आ जाएगी जहाँ से ये चली थी। तो ये एक ट्रैप टाइप का काम करता है, समझ रहे हो। कंपनी का पी रेशियो भी नहीं दिखाया जा रहा, हालांकि नई कंपनी नहीं है, बहुत पुरानी कंपनी है, लेकिन फिर भी आज तक मैं आपको बताऊंगा कि मतलब ये क्या करती है, चीज़ों को बनाती है और कोई और बेनिफिट करता है वहाँ से। लोगों को मैं जो भी बोल रहा हूँ वो तकलीफ़ लगेगा, लेकिन आप खुद ही देख लो, स्मार्ट लोग स्मार्ट ही होते हैं और जितने लोग नॉर्मल होते हैं नॉर्मल ही होते हैं। पूछिए क्यों? ये प्रमोटर स्मार्ट होते कि नहीं? प्रमोटर्स के पास 14.9 परसेंट हिस्सेदारी है। इस रिसेंट क्वार्टर में भी प्रमोटर्स ने अपना शेयर देखो यहाँ पर क्या किया, बेचा है, बेचा है। अब प्रमोटर समझदार है भाई, अब जि-, जिसको समझदार नहीं बनना हो तो बात की बात है। प्रमोटर ने देख लीजिए, और प्लेज की बात तो पूछिए ही मत, सब कुछ प्लेज है इनका, सब कुछ प्लेज है इनका।
और ये कोई ऐसा बिजनेस भी नहीं कर रहे हैं कि भाई मतलब आने वाले दिनों में ये हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। भाई पिछले 10-20 सालों से ये बिजनेस कर रहे हैं। अब आप इनको कितना टाइम दोगे? 40 साल और दोगे उसके भाई एक इंसान ही मतलब 60-70 साल हेल्दी होकर जी पाता है, उसके बाद पैसे का काम नहीं होता, उसके बाद उनको मतलब थोड़ा बहुत फिजिकली सपोर्ट चाहिए होता है। बाकी मर्जी आपकी रहेगी, मैं बस इतना ही आपको बोलूँगा, स्मार्ट एक्शन लीजिए, स्मार्ट एक्शन, समझ रहे हो ना, फंसने की कोशिश मत कीजिएगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्रा डीमेट। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।